नमस्कार किसान साथियों, भारत में 70 परसेंट से ज्यादा छोटे किसानों की संख्या है। इन्हीं सब बातों को ध्यान में रखते हुए आजकल कंपनियां भी इन्हीं की जरूरत के हिसाब से प्रोडक्ट मार्केट में उतार रही है। किर्लोस्कर ने एक अपना नया प्रोडक्ट उतारा है, मेगा टी पंद्रह। ये बहुत ही शानदार डिजाइन के साथ में तैयार किया गया। छोटे किसानों की जरूरत के अनुसार इसमें जो गियर सिस्टम है बड़े ट्रैक्टर की तरह है। लो एंड हाई में छह गियर सिस्टम है फॉरवर्ड के लिए और दो गियर है बैकवर्ड के लिए। उसका जो शिफ्टिंग है गियर का वो भी बहुत ही स्मूथ है। साथ ही साथ अगर इसमें इंजन की बात करें तो जो इसका इंजन है वो लिक्विड कूल्ड diesel इंजन है। 15 HP की पावर ट्रांसमिशन है, जिसकी वजह से आप लगभग जो बड़े ट्रैक्टर के इक्विपमेंट है सभी इक्विपमेंट का इसके साथ में इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा इसमें फॉरवर्ड जो डिजाइन दिया गया है, मेगा टी पंद्रह की ब्रांडिंग है और ग्राउंड क्लियरेंस भी काफी अच्छा है। इसकी जो बॉडी स्ट्रक्चर है, जितनी जरूरत है उसके हिसाब से जो किसान अपना हाइट में लंबा है वो इसको ऊपर कर सकता है। हाइट कम है तो आप इसको नीचे भी एडजस्ट करके आसानी से पूरा दिन इसको इस्तेमाल में ले सकते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस भी काफी अच्छा है। इसका जो हैंडलिंग सिस्टम है वो भी बहुत ही बेहतर बनाया गया है। इसके जो सामने की लाइट है वो भी नाइट में काम करने के लिए शानदार है। बैठने के लिए सीट दी है तो आसानी से घंटों तक किसान इसके साथ में काम कर सकता है। साथ में इसके साथ रोटावेटर के अटैचमेंट आती है। बहुत ही बेहतरीन डिजाइन के साथ क्वालिटी प्रोडक्ट ये बनाया गया है। आसानी से आप अपने खेत में इससे जुताई कर सकते हैं। तीन से तीन दशमलव पाँच तक की फिट की चौड़ाई तक का रोटावेटर है। ये एडजस्टेबल भी है। इसको आप अगर दो फीट का भी करना चाहे तो दो फीट की चौड़ाई भी इससे करके आप गन्ने वगैरह में इस्तेमाल कर सकते हैं। धान की पटलिंग के लिए भी इसमें आप जो लोहे के टायर आते हैं उसको लगा सकते हैं, जिसकी वजह से आसानी आप अपने धान के खेत में पटलिंग वगैरह में इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ के साथ उसमें एक खास बात होनी चाहिए कि आपका जो ट्रैक्टर है उसकी जो लॉकिंग सील है वो वाटर टाइट होने चाहिए ताकि पानी उसके अंदर ना जाए, जंग ना लगे और अंदर का बेयरिंग सिस्टम है, मोमेंट है, वो खराब ना हो। तो इसीलिए इसके अंदर जो है वाटर प्रूफ जो सीलिंग है वो दी गई है, जिसकी वजह से आपका ट्रैक्टर घंटों तक भी अगर पानी के अंदर काम करता है तो इसके अंदर पानी जाने की कोई संभावना नहीं रहती है और आप आसानी से जो अब धान की जरूरत है उसके हिसाब से पटलिक कर सकते हैं।
अब बात करते हैं सब्जी के किसान। जो किसान भाई सब्जी वगैरह खेती करते हैं उसमें लाइन से लाइन की दूरी वेरी करती है, कहीं दो फीट होती है, फिट होती है, तीन फीट होती है, तो इसीलिए इसमें जो टायर का सिस्टम है वो भी एडजस्टेबल है, आप आसानी से कम ज्यादा कर सकते हैं। उसके साथ साथ आप इसको Reverse में चला सकते हैं, क्योंकि गन्ने में डेढ़ से दो फीट की चौड़ाई की जरूरत होती है, तो इसको आप जो है दो फीट चौड़ा करके आसानी से गन्ने वगैरह में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। पलाव हल्का बीच में आप अटैचमेंट लगा सकते हैं। जहां पे किसान भाइयों को गहरी जुताई की जरूरत होती है वहां पे इसमें पलाव की अटैचमेंट करके आप आसानी से चला सकते हैं। आपने बहुत सारे ऐसे ट्रैक्टर देखे होंगे जिसके अंदर पुलाव की खिंचाई नहीं कर पाते हैं, क्योंकि उसमें फॉरवर्ड में वजन नहीं होता है और स्लिप करता है, तो इसमें वो समस्या नहीं आती क्योंकि फॉरवर्ड में वजन ज्यादा है। साथ में आप इसमें डिस्क हैरो भी लगा सकते हैं। डिस्क हैरो में भी अगर आप देखते हैं इसकी अटैचमेंट तीन तवे के साथ में जो 18 से 24 इंच के तवे रहते हैं वो आप लगा के आसानी से 4 से 5 इंच की गहराई तक आराम से जुताई कर सकते हैं। इसके साथ साथ अगर आपने इसमें सिडलर देखे मतलब बीज बोने की मशीन है, साथ में उसके आप एडिशनल खाद की बिजाई भी करने का अटैचमेंट इसके साथ में रहता है। टू इन वन सिस्टम है ये और खिंचाई आप देखोगे बहुत ही बेहतर है, बैलेंस भी काफी अच्छा है। जितने भी मैं अभी तक जो पावर टीलर देखे हैं 15 HP तक के, उसमें इसके अटैचमेंट के हिसाब से सबसे बेहतर यही लगा। इसके साथ साथ इसमें जो पीटीओ के अटैचमेंट हो ऊपर दी गई है, ऊपर देने से जो आप स्प्रे पंप वगैरह की जरूरत होती है, जैसे आपको अपने सब्जियों में फसल में जो स्प्रे करने की जरूरत होती है, वाटर पंप की मदद, स्प्रे पंप की मदद से वो आप लगा के आसानी से अच्छे प्रेशर के साथ मैं बागवानी में या जो अंगूर की खेती है वहां पे भी आसानी से आप इसे स्प्रे वगैरह कर सकते हैं। ये बहुत ही बेहतर अटैचमेंट होती है। साथ ही साथ अगर आपको कुछ सामान एक जगह से दूसरी जगह लेकर जाने की जरूरत होती है तो इसके ऊपर ये स्टोर बॉक्स है जो लगभग 200 किलो तक का वजन आसानी से इसके ऊपर रख के आप एक जगह से दूसरी जगह ले जा सकते हैं। जैसे खाद वगैरह छिड़कने के लिए घर से आपको खेत तक खाद लेके जाना है तो आप आसानी से तीन से चार बैग रख के ले जा सकते हैं। अगर आपको ज्यादा वजन लेकर जाने की जरूरत पड़ती है तो इसके साथ में ट्रॉली की अटैचमेंट करके 15 से लेकर 20 क्विंटल तक का वजन बड़ी आसानी से रख के आप ले जा सकते हैं, क्योंकि मजबूती के साथ इसमें आपको ट्रॉली की अटैचमेंट भी मिल जाती है। अदर अटैचमेंट तो कल्टीवेटर का भी आप इसके साथ में अटैचमेंट कर सकते हैं और आसानी से अच्छी परफॉर्मेंस इसके साथ ले सकते हैं, जो ज्यादातर टिलर में नहीं मिल पाती है।
साथ ही साथ अगर आप आलू की खेती करते हैं तो इसके साथ में जो आलू को जमीन से निकालने का जो इक्विपमेंट आता है वो भी आप इसके साथ में अटैच करके अपने खेत से आलू को बिना ज्यादा मेहनत लगाए निकाल सकते हैं। अगर हम बात करें टिल्लर की श्रेणी में 15 एचपी में काफी बेहतर ये इक्विपमेंट बनाया गया है और प्राइस भी इसका काफी मुनासिब रखा गया है। अब तो ऑनलाइन चेक करने पे काफी वेबसाइट में इसका प्राइस जो है दो उनतालीस से लेके दो साठ तक का इसका प्राइस बताया गया। हो सकता है कहीं पे अटैचमेंट के साथ में बताया हो, कहीं पे विदाउट अटैचमेंट हो। तो अगर आप खरीदना चाहते हैं तो जो किर्लोस्कर के शोरूम में वहां से खरीद सकते हैं, किर्लोस्कर के जहां से आप इसकी सर्विसेज ले सकते हैं। और कंपनी ये भी दावा करती है कि अगर आपका जो समस्या आती है तो किसान के खेत में घर पे जाके भी वो रिपेयर करने की सुविधा किसान को देते हैं। तो साथ के साथ कंपनी लोन भी किसान भाइयों को देती है। तो जो दो टायर के जो ट्रैक्टर होते हैं वे इक्विपमेंट में एग्रीकल्चरल में गिने जाते हैं, इसलिए इनको रजिस्ट्रेशन की जरूरत नहीं होती। तो या रजिस्ट्रेशन चार्जेज है, आरटीओ चार्जेस है, ये सब जो इस पे नहीं लगते हैं, तो इसलिए किसान को काफी बचत हो जाती है। तो ये थी पूरी जानकारी 15 एचपी का जो किर्लोस्कर का 15 टी जो एक मॉडल लॉन्च हुआ था उसके बारे है। धन्यवाद किसान भाइयों।